सोल की बात करूंगा तो दोस्तों आज से लगभग एक साल पहले 1 जनवरी 2023 को लगभग आठ डॉलर पे ट्रेड कर रहा था। आज एक साल बाद सोल का प्राइस चल रहा है जैसे कि आप देख सकते हो 103 डॉलर, लगभग टेन एक्स से ज्यादा प्रॉफिट। आप मेरी प्रॉफिट देख सकते हो, ये मेरा पोर्टफोलियो एंड प्रॉफिट आप देख सकते हो। मैंने सिर्फ और सिर्फ 20 सोल बाय करके रखे थे एंड 1.8 के डॉलर, लगभग 1800 डॉलर मुझे प्रॉफिट विद इन एक सालों के अंदर सिर्फ और सिर्फ सोल पे हुआ है। एंड ये सिर्फ और सिर्फ सोल की कहानी नहीं दोस्तों, सोल एक फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग टोकन है। सोल जैसे ऐसे काफी सारे टोकन से पीछे की कहानी समझेंगे तो सोल एक ब्लॉकचेन टोकन है जो कि ब्लॉकचेन प्रोवाइड करता है, दूसरे टोकन को अपने चेन पे बिल्ड करता है। एंड इसी तरीके से अगर हम स्टोरी देखेंगे, पास्ट हिस्ट्री देखेंगे, तो जैसे कि देख सकते हो चेन टोकन की लिस्ट की अगर मैं बात करूं, इथेरियम अगर आप देखोगे लगभग 15,625 गुना प्रॉफिट दिया है। लॉन्च हुआ था दोस्तों 2015 2021, लगभग अगर आप देखोगे तो 6 साल बाद ये रिटर्न मिला है लोगों को। बीएनबी 2017 को लॉन्च हुआ था, 2021 तक लगभग 4590, लगभग चार साढ़े चार हजार एक्स की रिटर्न दी है, वो भी लगभग 4 सालों में। बात करते हैं सोल की, तो सोल लगभग एक सालों में लोगों को प्रॉफिट दिया है 1100 गुना, ठीक है। एंड अगर आप इस तरीके से देखोगे, मैंने टॉप 50 प्रोजेक्ट्स के यहाँ पर अगर आप देखोगे लिस्ट उठा के रखे हैं, but most of the coin लोगों को प्रॉफिट दे के रखा है। अगर मैं बात करूं ये जो रिटर्न है, ये रिटर्न लोगों को दे के रखा है। एंड यहाँ पर बात करेंगे ये पुराने टोकन से, जहां पर अगर आप देखोगे crypto market cap billions of dollar का इन्होंने मतलब कैप्चर करके रखा है। मार्केट का एक बहुत बड़ा तगड़ा पोजीशन को ये कैप्चर करके रखे हैं। जैसे कि इथेरियम की बात करेंगे, सोल की बात करेंगे, ये सभी 2010 रेटेड टोकन्स में से आते हैं। अब आज इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं और दिखाने वाला हूं ऐसे प्रोजेक्ट जो कि लो मार्केट कैप है, जो कि इसी तरीके का ब्लॉकचेन प्रोवाइड करता है एंड जो कि आने वाले 1 2 3 4 5 सालों में आ, मतलब इस लेवल का रिटर्न दे सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर देखा जो रिटर्न ऑफ रेशियो अगर आप देखोगे, लिस्टिंग डेट देखोगे एंड एटीएच का डेट देखोगे, तो इससे आपको क्लियर कट चीजें समझ में आएगी। क्रिप्टो सिर्फ और सिर्फ एक रात में भी लखपति करोड़पति बना सकता है, सिर्फ और सिर्फ एक रात में कंगाल भी बना सकता है एंड सिर्फ और सिर्फ आने वाले 2 4 5 सालों में ये आपको अरबपति खरबपति भी बना सकता है, बशर्ते आपके पोर्टफोलियो में सही कॉइन हो एंड वो सही कॉइन इंतजार कर रहा हो अपना ऑल टाइम एटीएच तोड़ने का, ठीक है, एक नया एटीएच बनाने का। अब यहाँ पर जैसे कि मैं बात कर रहा था ये पुराने टोकन से, तो नए टोकन की लिस्ट बताने जा रहा हूँ। हो सकता है इनमें से कुछ टोकन्स आ, मतलब आपके साथ मैंने पहले भी शेयर करके रखा है, मोस्ट ऑफ द टोकन मैंने पहले भी शेयर करके रखा है, but this video going to different क्योंकि यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को बात करेंगे। एंड जैसे कि पॉलीगॉन MATIC हो, पोल्का डॉट हो, आईसीपी हो, इन सब के ऊपर बात नहीं करेंगे, या फिर एर्बिट्रियम हो, ओपी हो, इन सब के ऊपर हम लोग ऑलरेडी बात कर रहे हैं। अब जो नए टोकन है जिसमें बढ़ने की संभावना सबसे ज्यादा से ज्यादा है, तो उन टोकन के ऊपर बात करते हैं। तो इस लिस्ट पे सबसे पहला प्रोजेक्ट हमारे को मिल जाता है दोस्तों, देख सकते हो फाइव आर ई, ठीक है। यहाँ पर 1400 से ज्यादा व्हाइट लिस्ट पे है एंड ये ब्लॉकचेन प्रोवाइड करता है अगर हम देखेंगे गेमिंग इंडस्ट्री को। एंड आप सभी को पता होगा कि गेमिंग इंडस्ट्री कितना फल फूल रहा है। सबसे बढ़िया यहाँ पर चीज है इसका मार्केट कैप, जो कि काफी बेहतरीन है, एट मिलियन डॉलर का मार्केट कैप है। एंड जैसे कि अगर हम देखते हैं यहाँ पर एट मिलियन डॉलर का मार्केट कैप एंड इसकी अगर आप ऑल टाइम हाई लो देखोगे तो जैसे कि देख सकते हो ऑल टाइम लो से मात्र टेन परसेंट, मतलब टेन परसेंट ऊपर है, ठीक है। एंड फंडामेंटली कितना स्ट्रांग है, तो फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है क्योंकि अगर हम देखते हैं इसके पीछे के बेकर्स काफी बड़ी टीम है। तो ये हमारा हिट लिस्ट का पहला टोकन हो जाता है। नेक्स्ट टोकन जिसके ऊपर ऑलरेडी हम लोग काफी अच्छा प्रॉफिट पे है, ऑलरेडी इसमें भी प्रॉफिट में है एंड दिस टोकन में भी हम लोग यहाँ पर प्रॉफिट में है, लेयर एआई, जहां पर अगर आप देखोगे 1690 से ज्यादा व्हाइट लिस्ट है, चेन कैटेगरी का है, जिसके पीछे के जैसे कि मैंने बताया कि फंडामेंटली स्ट्रांग है, मात्र 9 मिलियन डॉलर का मार्केट कैप है एंड डेफिनेटली यहाँ हमारी एंट्री रही एंड अभी काफी ऊपर है, ठीक है। अब नेक्स्ट इस लिस्ट पे जो टोकन है दोस्तों, इसके ऊपर भी हम लोगों को ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ये सतोशी वीएम है जिसको लगभग 600, आ, लोगों को व्हाइट लिस्ट चेन कैटेगरी का है, ठीक है। एंड अगर हम देखते हैं 34 मिलियन डॉलर की यहाँ पर इसकी मार्केट कैप है एंड हम लोग धीरे धीरे मार्केट कैप बढ़ाते जा रहे हैं, लोअर से ऊपर बढ़ेंगे। एंड सतोशी बीएम की बात करूंगा तो ऑलमोस्ट आप सभी को पता होगा कि कितना हाइप पकड़ा था ये टोकन एंड मार्केट कैप जब छोटा है तो ग्रो करने के लिए काफी बेहतरीन हो जाता है। नेक्स्ट जो टोकन है दोस्तों, ये भी गेमिंग कैटेगरी का टोकन है, द रूट नेटवर्क टोकन, ये भी गेमिंग कैटेगरी को ब्लॉकचेन प्रोवाइड करता है एंड ये भी काफी स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है। इसके पीछे अगर मैं बात करूं बाइनांस जैसे टीम का हाथ है, ठीक है। करंट टाइम में मार्केट कैप मात्र 85 मिलियन डॉलर का है एंड यहाँ पर अगर आप देखते हो तो इसका नेक्स्ट टोकन अनलॉक भी आई थिंक सो 27, ये जब तक वीडियो देखो तब तक शायद हो जाए, ठीक है। एंड जो नेक्स्ट टोकन है दोस्तों इस लिस्ट पे, ये भी काफी हिट लिस्ट वाला टोकन है, मायरिया, जिसपे अगर आप व्हाइट लिस्ट पे देखोगे लगभग 1500 से ज्यादा व्हाइट लिस्ट यहाँ पर लोगों ने वॉच लिस्ट पे रखा है। एंड यहाँ पर अगर हम डिटेल बात करते हैं, ये भी ब्लॉकचेन प्रोवाइड करता है गेमिंग इंडस्ट्री टोकन को, जिसका करंट मार्केट कैप है 170 मिलियन डॉलर, ठीक है। ऑल टाइम लो की बात करूंगा तो ऑल टाइम लो से लगभग अगर हम बात करेंगे 800 परसेंटेज ऊपर है। नेक्स्ट टोकन दोस्तों इस लिस्ट पे हमारे को मिल जाता है जेटा चेन टोकन, जैसे कि आप देख सकते हो 1400 से ज्यादा वॉइस लिस्ट पे रखे हुए हैं एंड करंट टाइम ट्रेड कर रहा है दोस्तों 2.5 डॉलर पे। पीछे का टीम जो कि मैंने बताया कि फंडामेंटल स्ट्रांग है, डेफिनेटली सीएमटी डिजिटल काफी सारे बड़े आ, मतलब यहाँ पर बात करूंगा नामी दामी कंपनी है। लगभग यहाँ पर डिटेल में देखते हैं 600 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है एंड ऑल टाइम लो से लगभग 200-300 परसेंट ऊपर है, ठीक है।
नेक्स्ट जो टोकन है दोस्तों इस लिस्ट पे हमारे को मिल जाता है ये Manta network token. And Manta network की अगर हम डिटेल में बात करेंगे तो ऑलरेडी ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस मैंने बना लिया है। एंड जैसे कि देख सकते हो बाइनांस से लेके स्पार्टन ग्रुप से लेके काफ़ी बड़ी बड़ी 29 कंपनीज का इन्वेस्टमेंट है। दैट मीन्स कि यहाँ पर ये चीज़ श्योरिटी है कि ये जो टोकन है this is one of the biggest token बन सकता है आने वाले समय पे। जैसे कि देख सकते हो बत्तीस सौ से ज़्यादा वॉच लिस्ट पे रखे हैं। करंट मार्केट कैप लगभग साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर का है एंड ऑल टाइम लो से मात्र 48% ऊपर है, ठीक है। 2.295 डॉलर पे चल रहा है, लगभग तीन डॉलर के आसपास चल रहा है। नेक्स्ट जो टोकन है दोस्तों ये स्टार्कनेट टोकन है, जिसके पीछे के इन्वेस्टर जैसे कि मैंने बताया कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग है। अगर पीछे के टीम स्ट्रॉन्ग है तो ये फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, इतना तो मान के चलना पड़ेगा। स्टार्कनेट इस साल का ओवर हाइप प्रोजेक्ट है, जिसकी प्राइस चल रही है one point nine three dollar. हमारी एंट्री थी लगभग two two zero one, I think two zero one नहीं, ऐसे टू जीरो एट या फिर समथिंग। मेरा तो डॉलर के ऊपर इसकी परचेसिंग थी, अभी थोड़ा नीचे चल रहा है प्राइस तो थोड़ा लॉस में होगा बट ज़्यादा नहीं। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर डिटेल में बात करेंगे तो थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड से ज़्यादा वॉच लिस्ट पे है। एंड अगर हम बात करते हैं वन पॉइंट फोर बिलियन डॉलर की मार्केट कैप ऑलरेडी इसने गेन करके रखा है। मार्केट कैप काफ़ी बढ़िया पार्ट लॉन्च होते ही गेन करके रखा है, जहाँ पर कि दूसरे कॉइन्स को आने में सालों साल लग जाते हैं। अब नेक्स्ट जो टोकन दोस्तों इस लिस्ट पे अगर हम डिटेल में बात करेंगे ये फ्लेयर टोकन है। एंड इस टोकन को अभी करंट पिक करने का रीजन क्या है तो ये तो ज़्यादा नया टोकन नहीं है। अगर मैं बात करूंगा सभी हमने नए प्रोजेक्ट के ऊपर बात की है, बट दिस टोकन अगर बात करेंगे लगभग आठ नौ महीना पहले से ही है। डिटेल में देखते हैं, लगभग एक साल मान के चलो। आ, पीछे का इन्वेस्टर काफ़ी बड़े इन्वेस्टर है, one point four six million dollar की यहाँ पर बात करेंगे इसकी मार्केट कैप है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक चीज़ आपको देखने मिलेगा कि रिसेंटली इस पे री इन्वेस्टमेंट किया है इसके जो टीम है, जैसे देख सकते हो कैनेटिक कैपिटल एल एस लायर ने लगभग थर्टी फाइव मिलियन डॉलर की, तो बढ़ने की संभावना बहुत ज़्यादा है, प्राइस ग्रोथ आ सकती है बहुत जल्द। एंड अच्छी खासी अगर हम बात करेंगे ये जो टोकन्स है, जैसे कि मैंने बताया कि ये जो चेन लिस्ट के टोकन है काफ़ी सारे बूम कर रहे हैं, बट लिस्ट लिस्ट पे ये सब नए टोकन्स जुड़े हैं, कभी भी अपने BULLRUN पे नहीं गए हैं, अब भी एंट्री लिए हैं मार्केट में। हो सकता है किसी में थर्टी ट्वेंटी फिफ्टी परसेंट के डंप आ जाए, बट ये BULLRUN पे कमाल एंड बवाल करने वाले हैं अगले आने वाले दो तीन चार पाँच सालों के अंदर, क्योंकि जैसे कि हमने यहाँ पर रिकॉर्ड देखा कि चेन जो ब्लॉकचेन प्रोवाइड करते हैं वो भाई रिकॉर्ड ब्रेक परफॉर्मेंस करते हैं, क्योंकि क्रिप्टो इन द सेंस अगर मैं बात करूं क्रिप्टो मतलब ब्लॉकचेन एंड ब्लॉकचेन मतलब ये सभी के सभी ब्लॉकचेन प्रोवाइडर टोकन्स। तो भाई उम्मीद करूंगा कुछ चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, कुछ चीज़ें मे भी आपको नहीं समझ में आई तो नहीं समझ में आई तो कमेंट कर देना, उसके ऊपर भी हम डेडिकेटेड वीडियो लेके आएंगे। एंड जैसे कि अगर हम डिटेल में देखते हैं, जैसे कि अगर आप देखोगे at the last not least watch list market cap में थर्टी डेज की अगर हम बात करेंगे लगभग अट्ठाईस परसेंट ग्रोथ आया है सिर्फ और सिर्फ चेन टोकन्स में जो ब्लॉकचेन टोकन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, that is great and good. तो भाई आज की वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं, बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।